Hi everyone, welcome to learn with me, this is Sheenam Kataria. अगर अभी तक आपने लर्न विद मी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जाओ और लर्न विद मी को सब्सक्राइब करो। देखिए, आज रशिया के द्वारा क्या किया गया। रशिया के द्वारा आज Ukraine पे अटैक किया गया। Ukraine की कैपिटल कीव पे अटैक किया गया। Ukraine की कुछ वेस्टर्न सिटीज़ और सेंट्रल सिटी पे भी अटैक किया गया, मिसाइल दागी गई। उसमें Ukraine के बेचारे बेकसूर सिविलियन भी मारे गए, डेथ भी हुई, कुछ लोग घायल भी हुए और प्रॉपर्टी भी डिस्ट्रॉय हुई। यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर, इतनी बुरी हालत Ukraine में हो चुकी है। अब मीडिया के द्वारा इंडिया से जवाब मांगा जा रहा था कि आज जो रशिया ने Ukraine के साथ किया, आप उस पर क्या कहना चाहेंगे। तो देखिए, जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो स्पोक्स पर्सन है बागची, उन्होंने ट्वीट किया कि हम इस बात का दुख प्रकट करते हैं जो Ukraine के साथ हुआ है। Ukraine का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना ख़राब हो गया, Ukraine के सिविलियन मारे गए, जो कि बहुत बड़ी बात है। अगर दो कंट्रीज आपस में लड़ती हैं तो उसमें सिविलियन की जान चली जाती है, वो बेकसूर, तो वो बहुत बड़ा सदमा लगता है। तो deeply concerned over escalation of conflict in Ukraine, ये ट्वीट करके उनके द्वारा कहा गया है। और यहाँ पे उन्होंने यही बात सेम लिखी है कि India on Monday said it is deeply concerned over the escalation of the conflict in Ukraine and called for immediate, immediate, immediate sorry cessation of hostilities and urgent return to the path of diplomacy and dialogue. उनका यहाँ पे यही कहना है कि हम इस चीज़ का दुख प्रकट करते हैं जो भी Ukraine के साथ हुआ है, और हम ये जो शत्रुता है हम चाहते हैं ये जल्दी से समाप्त हो जाए और सारी बातें डिप्लोमेसी डायलॉग पे आ जाए। मतलब कहने का उनका मतलब यही है कि दोनों कंट्रीज में एक शांति की बात हो, ये सब कुछ खत्म हो जाए, ये जो शत्रुता है, हॉस्टिलिटीज है। और यहाँ पे उनके द्वारा ये भी कहा गया, देखो जो एस्केलेशन ऑफ हॉस्टिलिटीज है वो किसी के भी हाथ में नहीं है। अगर शत्रुता है, किसी में गुस्सा है, वो किसी के हाथ में नहीं है। बट इंडिया इतना कर सकता है कि इंडिया हमेशा एस सपोर्ट में खड़ा है कि वो अपने एफर्ट पूरे करे, करेगा कि इस सिचुएशन को डी एस्केलेशन किया जाए, इस सिचुएशन को सही किया जाए। तो इंडिया इसमें अपने पूरे एफर्ट्स करने वाला है। तो आगे देखिए, स्पोक्स पर्सन अगर बागची ने जो ट्वीट किया है वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के बिहाफ पे किया है और यही बात यहाँ पे सेम लिखी गई है। उन्होंने ये बोला है कि सबसे बड़ा दुख इंफ्रास्ट्रक्चर जो हुआ है, डेथ हुई है सिविलियन की, जो लोग मारे गए हैं, वो बहुत ही ख़राब चीज़ है, क्योंकि दो कंट्रीज़ का आपस में लड़ना और उसमें बेकसूर लोगों का मारे जाना। तो यहाँ पे देखिए, ये उन्होंने ट्वीट किया था, इस ट्वीट में सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं पहले ही। तो ये बागची के द्वारा ट्वीट किया गया, our response to media query on escalation of conflict in Ukraine, कि जो, जो Ukraine में conflict हुआ है, जो इनसे क्वायरी मांगी जा रही है, उसमें इन्होंने ये सारा नोटिफिकेशन इनके द्वारा जारी किया गया, ये आप रीड कर सकते हैं।
जो रिस्पॉन्स है इंडिया की तरफ से, क्विक रिस्पॉन्स अभी क्यों आया है, अभी थोड़ी देर पहले की ही न्यूज़ है, क्योंकि देखो फ्रेश स्ट्राइक जो की गई है अगेंस्ट मल्टीपल यूक्रेनियन सिटीज़, जब स्ट्राइक की है क्योंकि रशिया ने क्या किया है, Ukraine पे स्ट्राइक की है। अब रशिया ने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि आपको पता होगा मैंने अभी एक शॉर्ट भी डाला था कि जो Ukraine है उसने कल रशिया का ब्रिज डिस्ट्रॉय कर दिया था। एक महत्वपूर्ण ब्रिज था वो रशिया के लिए, कितने बिलियन डॉलर का वो ब्रिज था और वो क्राइमिया और रशिया को आपस में जोड़ता था, तो उसको ख़राब किया। तो उसके बदले में ये रशिया का एक हार्श रिस्पॉन्स है। तो यहाँ पे, अ, जैसे ही ऐसा सारी सिचुएशन हुई तो इंडिया की तरफ से ये स्टेटमेंट आ गई जिसमें सिविलियन टारगेट किए गए, दस पीपल मारे गए, मतलब बहुत बुरी सिचुएशन हुई। तो ये थी सारी news. Thank you for watching this. Like, share and subscribe for more current update. Please subscribe कर लो।